हिमाचल प्रदेश के प्रवेश द्वार परवाणु में टिंबर ट्रेल रोपवे में बैठकर खुले आसमान से खूबसूरत वादियों को निहारना सालों से पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र रहा है। टिंबर ट्रेल रोपवे में बैठकर व्यक्ति 2000 फीट की ऊंचाई से 5000 फीट की ऊंचाई पर 1800 मीटर शिवालिक की पहाड़ियों का सफ़र करीब 8 मिनट में तय करता है। ये सफ़र जितना खूबसूरत है, उतना ही जोखिम भरा भी है। परवाणु में आज जो कुछ भी हुआ, उसने अक्टूबर उन्नीस की भयावह तस्वीरों को ताज़ा कर दिया। 30 साल पहले टिंबर ट्रेल रोपवे के सफ़र को लेकर लोगों में क्रेज़ कुछ और ही था। बात 13 अक्टूबर उन्नीस की है। कुछ पर्यटकों ने केबल कार में सफ़र करने का फैसला लिया। केबल कार अंतिम छोर पर पहुँचने ही वाली थी कि अचानक झटका लगा और एक रस्सी टूट गई। केबल कार पीछे की ओर खिसकने लगी। केबल कार संचालक ने छलांग लगाने की कोशिश की, उसका सिर चट्टान से टकरा गया और उसने दम तोड़ दिया। पीछे की ओर खिसक रही केबल कार करीब 1500 फीट की ऊंचाई पर आकर अटक गई। नीचे कौशल्या नदी बह रही थी। रोमांचक सफ़र पर निकले पर्यटकों की साँसें हवा में अटक चुकी थी। पर्यटकों को सुरक्षित निकालने का जिम्मा भारतीय वायुसेना को दिया गया। ऑपरेशन की कमान तत्कालीन ग्रुप कैप्टन फाली एच मेजर ने संभाली, लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन के हीरो कहलाए para commando major Ivan Joseph Cresto. Joseph ने वायुसेना के टॉप हेलीकॉप्टर पायलट और अपने साथियों के साथ अविश्वसनीय तरीके से 10 जिंदगियों को मौत के मुँह से बाहर निकालने में जाबाजी का परिचय दिया। हेलीकॉप्टर से केबल कार में उतरकर इवान जोसेफ ने एक एक कर पर्यटकों को हेलीकॉप्टर में चढ़ाना शुरू किया। शाम होने तक रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा नहीं हो सका और पाँच यात्रियों को ही सुरक्षित निकाला जा सका। केबल कार में बचे हुए पर्यटकों का हौसला बढ़ाने के लिए इवान जोसफ क्रेस्टो ने वहीं रुकने का फैसला लिया। रात भर हवा में लटकी केबल कार में इवान जोसफ सभी का हौसला बढ़ाते रहे। अगले दिन फिर से रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया और जाबाज जवान ने सभी यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। टिंबर ट्रेल रेस्क्यू ऑपरेशन के हीरो जोसेफ इवान गोवा के रहने वाले हैं। इस रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए उन्हें बाद में कीर्ति चक्र से भी सम्मानित किया गया। उन्होंने सेना में कई अहम पदों पर अपनी सेवाएँ दी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इन दिनों वो सिडनी में एक लोकल स्कूल में गणित पढ़ाते हैं।